मैं बनाने वाली हूँ मटर की सब्ज़ी। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले आगे की वीडियो देखने के लिए। यहाँ पे मैंने प्याज, टमाटर, लहसुन को पहले से काट के रख लिया है और मटर को भी छील लिया है। अब हम एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। फिर उसमें हम पाँच फोरन डालेंगे और पाँच फोरन को चटकने देंगे। उसके बाद हम उसमें प्याज डाल देंगे और इसे भी फ्राई करेंगे और लहसुन को भी डाल देंगे। हम प्याज लहसुन को ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, उसे बस हल्का सा फ्राई करेंगे। और अब हम इसी समय उसमें टमाटर दे देंगे। ये मटर की सब्ज़ी खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये बहुत टेस्टी लगती है। और अब हम इसी समय मटर दे देंगे और इसको भी अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें नमक देंगे। फिर इसमें हम थोड़ा सा जीरा देंगे, थोड़ा सा धनिया देंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च दे देंगे और इसको भी फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें हल्दी देंगे और इसको भी हम अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। मटर जितने ताज़े रहते हैं, ये सब्ज़ी खाने में उतनी ही स्वादिष्ट लगती है। आप इस सब्ज़ी को अपने घर में ज़रूर बना के देखिए। तो ये हमारी सब्ज़ी फ्राई हो रही है अभी और इसी टाइम हम इसमें तेज़पत्ता दे देंगे। तेज़पत्ता का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है और तेज़पत्ता का फ्लेवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। सब्ज़ी में एक अलग सा टेस्ट लाता है। अब हम इसी टाइम पानी दे देंगे। हम आधा कप पानी ही देंगे क्योंकि मटर में खुद का पानी रहता है। और अभी हम ढक्कन हटा के चेक करेंगे कि मटर हमारे पके कि नहीं। तो आप देख सकते हैं मटर बहुत अच्छी तरीके से पक गए हैं, लेकिन इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा है। तो हम अभी फ्लेम बढ़ा करके इसका पानी सुखा देंगे, क्योंकि ये मटर की सब्ज़ी सूखी सूखी ज़्यादा अच्छी लगती है। इसमें ग्रेवी उतना अच्छा नहीं लगता है तो हम पहले पानी इसका सुखा देंगे। देखिए कितने खिले खिले बने हैं मटर। ताज़ी मटर की तो बात ही अलग होती है।
अब हम अपने मटर को धनिया पत्ती के साथ गार्निश करेंगे। तो लीजिए, हमारा मटर बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप इसको रोटी या पराठे के साथ खाएँ।